नमस्कार साथियों, Law Order and Civil Rights YouTube channel में आपका स्वागत है, अभिनंदन है। इस चैनल के माध्यम से हम आपको विभिन्न प्रकार की जानकारी प्रदान करते हैं, जैसे पीएचडी और MPhil admission, Assistant Professor की भर्ती से संबंधित जितने भी नोटिफिकेशन है हम इस वीडियो के माध्यम से आपको जानकारी दे रहे हैं। साथ ही साथ आप UGC NET की तैयारी कर रहे हैं तो उनके लिए हम पाठ्यक्रम सामग्री के सहित लेक्चर्स प्रोग्राम भी उपलब्ध कराते हैं। साथियों, ये आपका चैनल है और इस चैनल को आप प्रमोट कीजिए ताकि गांव और गरीब छात्रों को भी इसका लाभ मिल सके। आज 2 जनवरी 2019 है और आज के समाचार में असम यूनिवर्सिटी सिलचर में पीएचडी और MPhil Admission से संबंधित नोटिस जारी की गई है। साथियों, ये असम यूनिवर्सिटी एक central university है जहां पर आप एमफिल और पीएचडी के लिए पूरे देश भर के योग्य कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। ये application process online application process है और ऑनलाइन के माध्यम से आपको जो है इस इसमें जो है आप अप्लाई करेंगे। असम यूनिवर्सिटी में ये प्रोफार्मा है, हमने डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दे दिया है ताकि इस लिंक में इस लिंक के माध्यम से आप अप्लाई करें। देखिए, यहाँ पर department of offering MPhil PhD course, यहाँ पर दो विभाग है, एक है सिलचर कैंपस है और दूसरा है दीफू कैंपस है। दो कैंपस है, दोनों कैंपस में से किसी भी कैंपस में आप एमफिल या पीएचडी कोर्स करना चाहते हैं तो यहाँ पर आप अप्लाई कर सकते हैं। देखिए क्या-क्या सब्जेक्ट है इस विश्वविद्यालय में जहाँ पर हम एमफिल या पीएचडी या दोनों हम कर सकते हैं। जैसे लिंग्विस्टिक भाषा विज्ञान है, दूसरा बंगाली, हिंदी, हिंदी में भी है, मणिपुरी, संस्कृत, संस्कृत में आप जो है MPhil पीएचडी सिलचर में कर सकते हैं, लेकिन आप यहाँ पर जो है दीफू में यहाँ पर संस्कृत नहीं है। English, Arabic and economics, commerce, political science, history, sociology, mass communication, education, philosophy, physics, mathematics, computer science, life science, bioinformatics, यहाँ पर microbiology, biotechnology, ecology and environmental science, Indian comparative literature, earth science, French, social work, visual arts, chemistry, statistics, business administration, law, agriculture engineering, electronics and communication engineering, computer science and engineering, यानी कि 34 सब्जेक्ट्स आपका सिलचर जो हेडक्वार्टर है असम यूनिवर्सिटी का, उस कैंपस में आप एमफिल और पीएचडी दोनों में से कोई भी एक इस वर्ष यानी कि 2019 में आप कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए दीपू कैंपस में क्या सब्जेक्ट है। यहाँ पर देखिए history, commerce, physics, life science and bioinformatics. यहाँ पर जो है anthropology, political science, English and geography, ये दोनों जो कैंपस है इस कैंपस में से आप कहीं भी अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए इसके लिए योग्यता की क्या मापदंड है। यहाँ पर एमफिल प्रोग्राम के लिए क्या चाहिए। यहाँ पर पहला जो है ये जो है एमफिल प्रोग्राम के लिए मांगा गया है। यहाँ पर आपको ध्यान रखिएगा, यहाँ पर आपका पोस्ट ग्रेजुएशन में यानी कि मास्टर डिग्री में जिस विषय में एमफिल या पीएचडी करना चाहते हैं, यहाँ पर एमफिल एमफिल प्रोग्राम के लिए बता रहे हैं, तो आप यदि एमफिल करना चाहते हैं तो आपके उस सब्जेक्ट में मास्टर डिग्री में 55% मार्क्स मार्क्स होनी चाहिए, 55 से एबव चाहिए। दूसरी बातें, यहाँ पर रिलैक्सेशन दिया हुआ है S C S T O B C candidate को, <coughs> सॉरी, यहाँ पर 5% की छूट जो है एस सी एस टी और ओ बी सी कैंडिडेट्स को दी गई है, यानी कि S C S T O B C candidate के लिए 50% पीजी में होना ज़रूरी है। यहाँ पर पीएचडी प्रोग्राम के लिए भी सेम टू सेम है। Candidate who have cleared a four paper MPhil course work with at least 55% mark in aggregate its equivalent grade B are those who have already completed the course work in MPhil। यहाँ पर देखिए एमफिल वाले जो है यहाँ पर पीएचडी के लिए आवेदन कर सकते हैं। यहाँ पर जो एमफिल किया हुआ है वही कैंडिडेट जो है पीएचडी के लिए आवेदन करेंगे, ये स्पष्ट रूप से लिख दिया गया है। ठीक है। Candidate possess a degree considered equivalent to MPhil degree to Indian institute from foreign educational institute accredited by the assessment and accreditation agency. जो वो भारत के या भारत के बाहर जहाँ कहीं का भी हो वो भी अप्लाई कर सकता है, लेकिन उसका नेक से ग्रेडिंग होना ज़रूरी है। यहाँ पर वो चीज़ें नहीं दिया हुआ है। यहाँ पर पीएचडी प्रोग्राम के लिए पहला पॉइंट दिया हुआ है, master degree holder satisfy student under the bullet category the admission to MPhil programme under the point one. मतलब वो व्यक्ति भी पीएचडी प्रोग्राम के लिए मान्य होंगे जो एमफिल की योग्यता रखते हैं, एमफिल में प्रवेश ले, लेने की योग्यता रखते हैं, यानी कि पीजी में 55% होना ज़रूरी है पीएचडी प्रोग्राम के लिए भी।
इस बात को हमेशा ध्यान रखिएगा। How to apply, हम अप्लाई करें तो करें कैसे? यहाँ पर करा है कि सबसे पहली बात जो है अप्लाई करने के लिए आपको इस वेबसाइट में जाना पड़ेगा जो हमें अभी आपको दिखाया है। असम विश्वविद्यालय का ये वेबसाइट है। यहाँ पर देखिए पर्सनल इन्फॉर्मेशन है, यहाँ पर जनरल इन्फॉर्मेशन है, एग्जाम इन्फॉर्मेशन है, एजुकेशनल इन्फॉर्मेशन है, यहाँ पर डिक्लेरेशन है और फाइनल सबमिशन है। ये ये छः प्रकार का स्टेप है। तो यहाँ पर आपको जो है जब देखेंगे MPhil PhD प्रोग्राम में तो ये ये प्रॉस्पेक्टस 2019 है। यहाँ पर MPhil PhD प्रोग्राम के बारे में देख सकते हैं, यहाँ पर प्रॉस्पेक्टस 2019 देख सकते हैं। यदि आप यहाँ पर ऑप्शन दिया हुआ है पीएचडी या एमफिल, यदि पीएचडी है तो पीएचडी में टिक मारिए, या यहाँ पर पीएचडी एमफिल के लिए है तो यहाँ पर टिक मारेंगे तो ये प्रोसीड नो कहेगा और इसके बाद में ये प्रक्रिया जो है आपका चालू हो जाएगा। यहाँ पर देखिए आपको ऑनलाइन ऑनलाइन अप्लाई करना है, उसके लिए जनरल कैटेगरी और ओबीसी कैंडिडेट को पाँच सौ रुपया fees देना है, केवल पाँच सौ रुपया। और दूसरी बात है जो एससी एसटी और हैंडीकैप्टेड बच्चे हैं उनके लिए तीन सौ रुपये का fees है। यहाँ पर ई चालान या ऑनलाइन के माध्यम से आप जमा कर सकते हैं। याद रखिएगा इसकी जो अंतिम तिथि है fees पे करने की वो सात जनवरी 2019 के शाम के पाँच बजे हैं। इसके अलावा इसके अलावा जो है यहाँ पर शेड्यूल दिया हुआ है कि कब क्या होगा। यहाँ पर दोनों कैंपस में, सिलचर कैंपस में और डिफू कैंपस में, यहाँ पर सात जनवरी 2019 के पहले आपको ऑनलाइन एप्लीकेशन करना है और 12 जनवरी को ये एलिजिबल कैंडिडेट का जो है, जो टेस्ट में बैठेंगे उनका जो है ये एलिजिबल लिस्ट निकाली जाएगी, योग्य अभ्यर्थियों के नाम निकाली जाएगी जो पात्र हैं एग्जामिनेशन में बैठने के लिए, यानी कि एंट्रेंस में बैठने के लिए जो योग्य कैंडिडेट होगा उनका लिस्ट निकाली जाएगी। यहाँ पर 17 जनवरी को यहाँ पर कंबाइंड रिसर्च एंट्रेंस टेस्ट होगा 11 बजे से लेकर 1 बजे तक, और फिर पर्सनल इंटरव्यू फिर 2 बजे होगा। यानी कि आपका दोनों पेपर जो है साथ साथ चलेगा। एक तो जो एंट्रेंस टेस्ट देंगे और साथ ही साथ आपका पर्सनल इंटरव्यू जो है उसी दिन हो जाएगा। फिर 23 जनवरी को जो है publication of the list of list of eligible candidate, जो भी योग्य कैंडिडेट हैं पीएचडी और एमफिल के लिए वो वो 23 जनवरी को जारी कर दी जाएगी। 24 से 25 जनवरी को यहाँ पर एडमिशन प्रोसेस चलेगा, एडमिशन होगा। और फिर 30 से लेकर 31 जनवरी को जो है यहाँ पर waiting list, admission of selection, यहाँ पर जो है वेट लिस्टेड कैंडिडेट, फिर जो भी कैंडिडेट यदि मान लीजिए 25 जनवरी तक उन्होंने एडमिशन नहीं लिया है तो वेटिंग लिस्ट वालों का जो है वो लिस्ट जारी किया जाएगा, उसका एडमिशन होगा। साथ ही साथ 1 फरवरी से आपका पीएचडी और एमफिल का कोर्स चालू हो जाएगा, यानी कि आपको एक महीना में ही सारा काम करना है।
यदि आप देखेंगे तो आपको समझ आ जाएगा। जैसे प्रॉस्पेक्टस देखेंगे, प्रॉस्पेक्टस में भी जो है fees स्ट्रक्चर दिया हुआ है, कितना fees लगेगा है पीएचडी करने के लिए, एमफिल करने के लिए। आज प्रॉस्पेक्टस को खोल लीजिए। प्रॉस्पेक्टस को जैसे खोलते हैं तो आपको जो है पूरा fees स्ट्रक्चर यानी कि एमफिल करने के लिए कितना पैसा चाहिए, कितना fees देना पड़ेगा और आपको जो है पीएचडी करने के लिए कितना fees ज़रूरत पड़ेगा। और याद रखिएगा एक बात जो है, यदि आप central university में आप कर, करना चाहते हैं पीएचडी या एमफिल तो आपका fees जो है नॉमिनल रहता है, इतना कोई ज़्यादा fees नहीं रहता। जैसे यहाँ पर आप इस प्रॉस्पेक्टस में देखेंगे तो अलग-अलग सब्जेक्ट का एमफिल का सीट और आपका जो है अलग-अलग सब्जेक्ट का पूरा डिटेल्स दिया हुआ है, कौन सा सीट खाली है, कितना सीट खाली है, इस प्रॉस्पेक्टस में सब दिया हुआ है। ठीक है, सब्जेक्ट वाइज सीट दिया हुआ है, वहाँ के प्रोफेसर्स का नाम दिया हुआ है। यहाँ पर देखिए admission fees जो है, ये तो आपका डिटेल हो गया। उसके बाद में admission fees जो है, examination fees A for course work, यहाँ पर जो है ए फॉर कोर्स वर्क के लिए आपको एक हज़ार रुपया देना है ईयरली। और दूसरा बी फॉर डिजर्टेशन, डिजर्टेशन के लिए चार हज़ार रुपया। इस तरह से आपका जो है एमफिल प्रोग्राम टोटल पाँच हज़ार में आपका हो जाएगा, टोटल पाँच हज़ार रुपया खर्च आएगा। ठीक है, यहाँ पर जो है इसी प्रकार से पीएचडी करने के लिए भी यहाँ पर जो है कोर्स वर्क करने के लिए जो छः सिक्स मंथ का जो कोर्स वर्क होगा उस दौरान आपको एक हज़ार रुपया जमा करना है और थीसिस इवेल्युएशन का आठ हज़ार रुपया, यानी कि पीएचडी करने के लिए केवल आपको पास जो है नौ हज़ार में आपका पीएचडी हो जाएगा। यहाँ पर पेमेंट ऑफ fees जो है किस तरह से देना है, ये प्रॉस्पेक्टस आपके काम का है, इसलिए इस, इस प्रॉस्पेक्टस को ज़रूर पढ़ लीजिएगा। हैं, हम जो है इसका जो है डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दे दिए हैं, उस लिंक के हिसाब से आप लोग जो है इसको अध्ययन कर लीजिए और उसके बाद ही अप्लाई कीजिए। Thank you दोस्तों।